हेलो थ्री एन फैमिली, तो कैसे हो आप सभी लोग? आई होप कि आप सभी लोग बढ़िया हो गए, आप सभी लोग को बढ़िया होना भी चाहिए। तो लाइक से सब्सक्राइब कर दो, एक कमेंट कर दो, और हाँ भाई जहाँ जहाँ शेयर मार सकते हो मार देना। काफ़ी सारे लोगों का क्वेश्चन था कि भाई रिबर्थ के वीडियो जब आपके पास ऑलरेडी है तो उन्हें एक साथ चार पांच अपलोड क्यों नहीं कर देते। भाई पहली बात तो रिबर्थ के वीडियो मेरे पास नहीं है, मैं सेकंड channel फर्स्ट channel से उसे डाउनलोड करता हूँ। इसके बाद एग्जैक्ट वही वीडियो मैं अपलोड नहीं कर सकता क्योंकि उसमें कॉपीराइट है उस वीडियो पे, तो मुझे उससे साउंड को निकालना पड़ता है, फिर उस साउंड को मुझे दूसरे वीडियो में लगाना पड़ता है, फिर मुझे उस वीडियो को अपलोड करना पड़ता है। और साथ ही इतना इंटरनेट नहीं होता भाई, पेड़ नहीं लगा है मेरे पास इंटरनेट का कि जितना चाहे उतना लेते जाओ। तो चीज़ें समझा करो भाई, पहले वीडियो को डाउनलोड करो, फिर उससे साउंड निकालो, फिर उस साउंड को दूसरे वीडियो पे डालो, फिर उसे प्रोसेस करके पूरा वीडियो बनाओ, फिर उस वीडियो को तुम लोग के लिए अपलोड करो। पूरी खचड़पंती करता हूँ मैं, तो भाई जितना करता हूँ उतना समझा करो। अगर वही वीडियो जो ऑलरेडी उसमें अपलोडेड है मुझे वही डाउनलोड करके इस वाले में अपलोड करना होता तो मैं एक साथ कर देता, उस वाले में कॉपीराइट ही क्यों आता भाई? कॉपीराइट है इसीलिए तो वीडियो चेंज करना पड़ रहा है। क्या ही बोलूँ मैं, मतलब कुछ लोगों का तो भगवान ही विधाता है, तुम लोग का जो हो। अपन आते हैं पिछले एपिसोड पे। पिछला एपिसोड जो था काफ़ी शानदार था, जब अपन ने देखा था कि जॉन की जो बेटी है क्यानिंग, मतलब पिछली लाइफ की बेटी है ये तो, तो वो फाइट कर रही होती है एनिमीज के साथ। अंडरवर्ल्ड के ऊपर अटैक कर दिया था हेवनली मैंसन ने। अब हेवनली मैंसन के साथ फाइट करते हुए जो क्यानिंग होती है वो जुएसी के साथ फाइट करती है, और जुएसी को पता चल जाता है कि जो सामने बंदा है, मतलब बंदी है जियासी, वो उससे पावरफुल है। साथ ही यहाँ पे अपनी जो क्वीन होती है वो उसके सामने उसकी फैमिली को अपेयर कर देती है, जिसे देखकर बंदा और भी इमोशनल हो जाता है, क्योंकि यार फैमिली तो सबका बिग पॉइंट होता है, है ना। तो इसके बाद अपन लोगों ने देखा था कि जियासी कहता है कि क्वीन यहाँ से भाग जाओ क्योंकि तुम इन लोगों के साथ फाइट नहीं कर पाओगी। तभी कैक के साथ काफी सारी शिप्स बाहर आती हैं जो फाइट करने के लिए रेडी हो जाती है। तभी अंडरवर्ल्ड का वो प्रे आ इविल डॉग वो उन्हें रोक देता है, जो देखकर एक बंदा तुरंत ही दो लोगों को भेजता है कि जाओ और इसे मार दो, और ये डॉग उन दो लोगों के साथ फाइट करने लगता है। वहीं मैंने एपिसोड भी एंड किया था, तो ये जो एपिसोड है जस्ट वहीं से स्टार्ट होता है। लियो को उनके पीछे जाते ही लैंग युक्सिन तुरंत ही आगे की तरफ आता है आती है। हालांकि वो थोड़ी सी बदसूरत दिखती थी, लेकिन उसकी पावर जरा से भी वीक नहीं थी, और वो तुरंत ही अपनी इमोर्टल एनर्जी को एक्टिवेट करते हुए स्लॉट को बाहर निकालती है और एक powerful attack three headed dog के ऊपर कर देती है, जो देखकर ये थ्री हेडेड डॉग भी पावरफुल तरीके से रोर करता है। इसके तीनों ही मुंह से पावरफुल फ्लेम निकलती है जो आगे जाकर एक साथ फ्यूज हो जाती है और लैंग युक्सी से जाकर टकरा जाती है। साथ ही फ्लेम डॉग का जो अटैक था वो ज्यादा खतरनाक नहीं था, लेकिन लैंग युक्सिन का दिमाग पूरी तरीके से खाली हो गया होता है और वो तुरंत ही समझ जाती है कि यह है स्पिरिचुअल पावर। हालांकि यह केवल थोड़ी देर के लिए उसे कंट्रोल करता है और लियू युक्सी तुरंत ही खुद को कंट्रोल कर लेती है, लेकिन उसे समझ में आ गया था कि अब तक ये थोड़ा सा ही टाइम बहुत देर कर चुका है, इसलिए वो अपने आप को प्रोटेक्ट करने के लिए तुरंत ही पूरी बॉडी को अपनी इमोर्टल एनर्जी से कवर कर लेती है। तभी वहां पे एक तेज ब्लास्ट होता है। साथ ही इस टाइम पे हेवनली मैंसन के बाकी के जो सोल्जर्स होते हैं आगे बढ़ने की हिम्मत नहीं करते, क्योंकि उनके पास इतनी पावरफुल पावर नहीं थी और अगर वो थ्री हंड्रेड डॉग के साथ फाइट करते तो बेकार में कीड़े मकोड़ों की तरह मार दिए जाते। इसलिए ये केवल फ्लेम सी को देख रहे होते हैं कि बच्चे की मर गई। फ्लेम सी के गायब होने के बाद उसमें एक एम्बेरस फिगर खड़ी हुई होती है जो कि ऑब्वियसली लैंग युक्सी होती है। इस टाइम पे उसके काफी सारे कपड़े फट गए होते हैं और उसका जो अनोखा हेयर स्टाइल था उसके बाल जल चुके थे और उससे धुआं निकल रहा था, जो देखकर वो तुरंत ही कहती है damn it bloody bastard dog, मैं तुम्हें मार दूंगी और हॉट डॉग बना के खाऊंगी। बंदी काफी गुस्से में होती है। साथ ही लड़की की जो बॉडी होती है वो हालांकि लड़कियों जैसी होनी चाहिए, पतला शरीर, लेकिन कोई देखे तो वो पूरी तरीके से गायब था। हालांकि तभी एक आवाज आती है, ओए मेरे अलावा कोई भी उससे इस तरीके से बात नहीं कर सकता। ये आवाज काफी आलती होती है लेकिन इसमें थोड़ा सा गुस्सा होता है। और इसके बाद थ्री हंड्रेड डॉग के सामने एक ब्यूटीफुल फिगर अपीयर होती है जिसने अपने हाथ में एक सिकल पकड़ा हुआ होता है। और इसके बाद थ्री हंड्रेड डॉग तुरंत ही उस पर्सन को देखकर छोटे से डॉग में बदलकर उसके पैरों के अगल बगल घूमने लगता है और अपने सिर को उसके पैरों से रगड़ने लगता है। तभी सभी लोग कहते हैं ठीक है, मुझे उस डॉग से बहुत जेलिसी हो रही है। यहाँ पे हजारों लोगों ने देखा था कि थ्री हंड्रेड डॉग जो इतना खतरनाक था इस खूबसूरत फिगर के सामने कितना ज्यादा ओबीडिएंट था। साथ ही ये पतले पैरों की जोड़ी किसी के मुंह में भी पानी ले दाने, ला देने के लिए काफी थी। तभी कियानी अपने खूबसूरत पैरों से इस कुत्ते को एक लात मारती है और वो पीछे की तरफ जाता है और रोने लगता है। जिसके बाद क्वीन कियानी काफी प्राउडफुल तरीके से मैंसन के लोगों को देख रही होती है। तभी एक आवाज आती है, कियानिंग जल्दी से सरेंडर करो। और सबसे बड़े शिप के पीक से ईविल पर्सन जो कि सभी को लीड कर रहा था तुरंत ही कहता है। साथ ही उसकी आवाज जानबूझकर एक दबंग आवाज थी। तभी क्वीन तुरंत ही कहती है, सरेंडर, वो भी तुम्हारे जैसे हारे हुए इंसान के लिए जो ना तो ह्यूमन है और ना ही डेमन। और क्यानिंग उसके ऊपर हंसने लगती है और थोड़ा सा गुस्से में भी होती है, जो देखकर वो तुरंत ही कहता है, तुम बास्टर्ड हो, क्या तुम्हें लगता है कि तुम आज बच सकती हो? और इसके बाद वो एक फॉर्मेशन के साथ क्यानिंग के ऊपर अटैक कर देता है और हेवनली मैंसन के हजारों सोल्जर्स तुरंत ही अपने ओरिजिन क्वी को आसमान की तरफ भेजते हैं और एक ओरिजिन क्वी का नेट क्रिएट होता है, गोल्डन नेट, जो देखकर क्वीन तुरंत ही कहती है, नेदर डॉग जाओ। और इसके बाद वो कुत्ते के पिछवाड़े पे एक लात लगाती है और ये जो डॉग होता है तुरंत ही गुस्से में चिल्लाते हुए ऊपर उस नेट की तरफ भागने लगता है और वापस से थ्री हंड्रेड डॉग में बदल जाता है। साथ ही इसके तीनों ही मुंह से पावरफुल फ्लेम रिलीज होती है जो गोल्डन नेट को जलाकर सीधा ही खत्म कर देती है। जिसके बाद क्वीन कियानिंग अपने जेड लोटस जैसे पैरों के साथ आगे बढ़ती है और अपने सिकल को तुरंत ही स्लैश करती है, जिससे दस हजार मीटर का एक हल्का सा ब्लेड बदल जाता है, जो इतना पावरफुल था कि हेवनली मैंसन के लड़ने वाले हजारों फाइटिंग गॉड्स को तुरंत ही डिस्ट्रॉय कर देता है। जो देखकर हेवनली मैंसन का एक बड़े से संदूक का पर्सन, वही जो सबको लीड कर रहा था, अपने पाम अटैक को क्रिएट करता है और आसपास की जमीन बुरी तरीके से कांपने लगती है और फिर नीचे से काफी सारे जमीन से चट्टाने और पत्थर निकलते हैं जो एक दीवार को बनाते हैं और क्वीन का वो अटैक उससे टकरा जाता है, जिसके कारण जो शॉक वेव जनरेट होती है उससे हेवनली मैंसन के काफी सारे गॉड लेवल के वॉरियर्स खून की उल्टियां करने लगते हैं। साथ ही वो पर्सन अभी भी काफी इत्मीनान से देख रहा होता है। आसपास की जो जमीन होती है वो धूल और पत्थरों से भरी हुई होती है। तभी क्वीन कहती है आज तुम हेवनली मेंशन के जितने भी सोल्जर्स यहाँ पे आओगे मैं उन सबको मार डालूंगी। और ऐसा कहते हुए कियानिंग की बॉडी से एक पावरफुल पावर रिलीज होने लगती है जो तुरंत ही आसपास के धुआं, धूल, मिट्टी और चट्टानों को डिस्ट्रॉय कर देती है। और इसके बाद वो तुरंत ही तोप के गोले की तरह ल्यूकुन और लैंग युक्सी के बगल से गुजरती है और उसका ब्लेड साइन होता है और दोनों ही लोग खून की मिस्ट में ब्लास्ट हो जाते हैं। और उसका अटैक इतना फास्ट था कि कोई भी इसे देख तक नहीं पाया था। उसने वास्तव में दो इमॉर्टल एम्परर्स को यूं ही मार दिया था, जिससे पता चलता था कि प्लूटो यानी कि कियानिंग कितनी पावरफुल है। और जियासी के फायर साथ फाइट करते हो तो वो केवल उसके साथ टाइम पास कर रही थी और खेल रही थी, लेकिन अब वास्तव में वो गुस्से में थी। लेकिन यहाँ पे इविल पर्सन जो होता है वो अभी भी स्माइल ही कर रहा होता है और अपने हाथ को आगे की तरफ बढ़ाता है और सामने एक रेत का दानव क्रिएट हो जाता है जिसकी बड़ी बॉडी लगभग सौ फीट के आकार की होती है और यह दहाड़ मारते हुए दूर की तरफ जा रहा होता है और तुरंत ही कियानिंग को घेर लेता है। जिसके बाद वो इविल पर्सन तुरंत ही कहता है तुम्हें मेरी हेवनली मेंशन के नीचे झुकना ही होगा। लेकिन उसने भी बात कंप्लीट की ही थी कि तभी सैंडमैन डिस्ट्रॉय हो जाता है। और उसके बाद क्वीन तुरंत ही चिल्लाते हुए कहती है अंडरवर्ल्ड के मेरे सोल्जर्स सबको मार डालो। सिक्स्थ प्रिजन ऑब्वियसली अंडरवर्ल्ड की सोल्जर सिटी थी। यहाँ पे पूरे ही स्पेस में अनगिनत अंडरवर्ल्ड सोल्जर थे, जिनमें से कुछ क्रूअल बीस्ट और स्केलेटन भी थे। और अगर आप ध्यान से देखें तो कियानिंग के पीछे इनफाइनाइट सोल्जर होते हैं। हालांकि हेवनली मेंशन के लोगों की क्वांटिटी ज्यादा थी, लेकिन अगर इनका कंपैरिजन अंडरवर्ल्ड के सोल्जर्स के साथ किया जाए तो ये जस्ट वैसा ही था कि चांद का कंपैरिजन सितारों से किया जाए। तभी वो पर्सन तुरंत ही कहता है अंडरवर्ल्ड निश्चित तौर पर खतरनाक है, अगर मैं पहले से तैयार नहीं होता तो शायद मैं तुम्हें नहीं हरा पाता, लेकिन मेरा heavenly mansion ten golden treasures में से है, इसीलिए तुम्हारे पास चाहे कितने भी अंडरवर्ल्ड सोल्जर्स हो ये सब बेकार है। वो पर्सन अंडरवर्ल्ड सोल्जर्स को देखकर बिना किसी घबराहट के खड़ा हुआ होता है और इसके बाद वो अपने हाथ को घुमाता है और उसकी उंगलियों पे एक हल्का सा माउंटेन दिखाई देता है और इसके बाद वो उंगलियों को हल्का सा थपथपाता है और वो माउंटेन सौ फीट का हो जाता है और फिर हजार फीट का, और उससे एक इनविजिबल पावर रिलीज होती है जिसके कारण अंडरवर्ल्ड के सोल्जर्स के अंदर से काफी दर्दनाक चीखें निकलने लगती है और एक पावरफुल दबाव। देखते ही देखते अनगिनत अंडरवर्ल्ड सोल्जर्स गायब हो जाते हैं। लेकिन इस टाइम पे क्वीन, कियानिंग, वो डॉग, जियो हेई और जियो बाई बचे हुए होते हैं। जिसके बाद वो तुरंत ही कहती है ओह तो आपके हेवनली मेंशन का टेन गोल्डन ट्रेजर अंडरवर्ल्ड का जेंटियन माउंटेन जो हम लोगों का है वो कब से आपकी डिवाइन मेंशन का ट्रेजर बन गया? ये तो चोरी की गई चीज है। वास्तव में आप चोरी की गई चीजों को अपना बताते हैं, आपका डिवाइन मेंशन तो काफी बुरा है। लेकिन यहाँ पे क्वीन काफी सीरियस भी होती है, जो देखकर इविल पर्सन के चेहरे पर अचानक ही हंसी आ जाती है और वो तुरंत ही कहता है क्या यिन हुन तियानसान माउंटेन अंडरवर्ल्ड से है? मुझे नहीं पता था, मैं तो केवल इतना ही जानता हूँ कि हमने व्हील टर्निंग किंग नाम के एक पर्सन को मार डाला था। आप कैसे कह सकते हैं कि हमने इसे आपसे चुराया है? अंडरवर्ल्ड की क्वीन होने के नाते क्या तुम वास्तव में ऐसे बिहेव करती हो और ऐसे झूठे आरोप लगाती हो लोगों पर?
इस टाइम पे क्यानिंग का चेहरा नीचे होता है और पूरा चेहरा बालों से ढका हुआ होता है। साथ ही उसके चेहरे पर केवल एक अजीब सी स्माइल देखी जा सकती थी, जो कि काफी ज्यादा क्रूअल होती है। और वो तुरंत ही कहती है, फाइटिंग एम्परर, मैं निश्चित तौर पर आज आपकी हेवनली मेंशन को उसकी कीमत चुकाने दूंगी। आपको किलिंग करना बहुत पसंद है ना, तो चलो आज वही करते हैं। इस टाइम पे पूरा का पूरा उसका जो चेहरा होता है काफी क्रूअल और खतरनाक होता है। उसके डेथ सिकल के ऊपर पूरी पर्पल ब्लैक लाइट ग्लो हो रही होती है और उसकी बॉडी से एक अजीब सी पावर रिलीज हो रही होती है, जो देखकर वो बंदा तुरंत ही कहता है, क्वीन कियानिंग, तुम आज अपने आप को कुछ ज्यादा ही सीरियसली ले रही हो, मैं तुम्हें हेवन मेंशन की रियल पावर दिखाऊंगा। और इतना कहने के बाद वो बंदा सामने आता है जिसका चेहरा ऑब्वियसली काफी सुंदर था और औरा तो और भी भयानक। उसके बोलते ही क्वीन कियानिंग की बॉडी कांपने लगती है और पीछे केवल एक पर्पल शैडो छूट जाती है। और जब वो दोबारा अपेयर होती है तो सबसे पहले उस आदमी के सामने होती है, जो देखकर उस आदमी की आंखें सिकुड़ गई होती हैं। वो कोई अटैक परफॉर्म करने ही वाला था कि तभी क्वीन का अचानक अपेयर हो जाने से वो हिलने डुलने में भी कैपेबल नहीं होता, जो देखकर वो तुरंत ही कहता है, नहीं, ये किस टाइप की पावर है, ये इम्पॉसिबल है, मैं मॉर्टल गॉड हूँ। इस टाइम पे उस पूरे पर्सन की बॉडी कांप रही होती है, ऐसा लग रहा होता है जैसे उसका गला घोटा जा रहा हो, उसके गले से उसकी नसें बाहर आ गई थी। जो देखकर कियानिंग तुरंत ही कहती है, क्या आपको अभी भी लगता है कि गॉड की इमॉर्टलिटी सबसे स्ट्रांग है, या आपको नहीं पता कि हमारे हमारे अंडरवर्ल्ड के अंदर एक और टाइप की पावर है जिसे कहते हैं पावर ऑफ रेइनकार्नेशन। इसीलिए मेरे अंडरवर्ल्ड के अंदर कोई फर्क नहीं पड़ता कि आप इमॉर्टल एम्परर हैं या इमॉर्टल गॉड, अंडरवर्ल्ड में कोई भी इमॉर्टल नहीं, आप में से हर किसी को घुटने टेकने होंगे। यहाँ कियानिंग इंप्रेशनलेस होती है, उस पर्सन के सामने उसकी आंखों में कोई सहानुभूति और दया नहीं थी। साथ ही कियानिंग ने उसे हिलने डुलने में तक हेल्पलेस कर दिया था और केवल कियानिंग ही ऐसी पावर को कंट्रोल कर सकती थी। और ये पावर कुछ ऐसी थी जो वास्तव में इमॉर्टल गॉड को भी मारने में कैपेबल थी, उससे भी इमॉर्टलिटी छीन सकती थी। और ये वही पावर है जो हेवनली मेंशन चाहता है, लेकिन ये तब तक उसे नहीं मिल सकती जब तक कि कियानिंग नहीं मर जाती। यह है रेइनकार्नेशन की पावर। जिसके बाद वो तुरंत कहती तो क्या आपकी हेवन मेंशन सिर्फ इतनी ही पावरफुल है? अगर तुम्हारे पास ताकत नहीं तो चलो इसे यहीं खत्म करते हैं। और ऐसा कहते हुए कियानिंग हंसने लगती है और उसका जो इवल पर्सन होता है चेहरा पूरी तरीके से भूरा हो गया होता है और देखते ही देखते उसकी पूरी बॉडी राख में केवल एक सोल पिल बची हुई होती है। ये ऑब्वियसली उसकी सोल की एकमात्र प्रिंट थी, क्योंकि बाकी की तो उसने छोड़ दी थी, लेकिन यह सोल प्रिंट उसका बचा हुआ था जो कि पिल में बदलकर वहां से भागना चाहता था। लेकिन यहाँ पे क्वीन कियानिंग के चेहरे पर एक खतरनाक स्माइल होती है और उसके हाथ के एक स्लैश के साथ वहां पे एक शैडो कंडेंस होती है। हालांकि तभी अचानक ही क्वीन का चेहरा पीला पड़ जाता है, उसकी बॉडी का जो ब्लड होता है वर्ल्ड होने लगता है, आंखें कांपने लगती हैं।
और बॉडी में एक अजीब सा ऑरा उसे फील होता है। उसके इंप्रेशन काफी बदल गए होते हैं और मुंह से खून निकलने लगता है, जिसके बाद अंडरवर्ल्ड के ऊपर एक आवाज आती है, कियानिंग कियानिंग, मैंने कभी भी नहीं सोचा था कि तुम वास्तव में रेनकार्नेशन की पावर को यूज करोगी और ये पॉइजन तुम्हारी बॉडी के अंदर एंटर हो जाएगा। मुझे इस पर विश्वास भी नहीं होता। अगर एक बार तुम मर गई तो ये अंडरवर्ल्ड भी डिस्ट्रॉय हो जाएगा। और इसके बाद आसमान में टेन सोल शैडोज दिखाई देती हैं। हालांकि ऑब्वियसली हेवनली मेंशन के जर्नल के मारे जाने के बाद इनकी पूरी की आर्मी का जो कॉन्फिडेंस था वो डिस्ट्रॉय हो गया था। लेकिन जैसे ही स्टार सी में ये टेन घोस्ट शैडोज अपीयर होती हैं, हेवनली मेंशन में एक आवाज सुनाई देती है जो कहता है, ये टेन ग्रेट स्पिरिचुअल किंग हैं। ये पहली बार है जब मैंने टेन ग्रेट स्पिरिचुअल किंग्स को भेजा है। एक ही टाइम पे इनमें से एक भी अकेले पूरी दुनिया को खत्म करने की पावर रखता है और इनमें से हर किसी के पास इमॉर्टल गॉड की पावर है। आज तुम्हारा ये अंडरवर्ल्ड निश्चित तौर पर डिस्ट्रॉय होगा और मेरे हेवनली मेंशन के अंदर शामिल होगा। ये सुनकर तो बाकी के सभी लोग काफी ज्यादा एक्साइटेड हो जाते हैं जो भी हेवनली मेंशन से थे। दूसरी तरफ थ्री हेडेड डॉग तुरंत ही क्वीन की तरफ लौट आता है और काफी चिंता के साथ उसके चारों तरफ घूमने लगता है। साथ ही क्वीन भी यहाँ पे अचानक से नीचे बैठ जाती है और अपने हाथ को फैलाती है और वो डॉग तुरंत ही सिकुड़ कर उसके पास आ जाता है। तभी क्वीन तुरंत ही कहती है, डेथ डॉग जाओ और इन लोगों की देखभाल करो, हेवनली मेंशन के किसी भी को इंसान को मत छोड़ना, ये जगह तुम मेरे लिए छोड़ सकते हो। उसकी आवाज़ इस बार काफ़ी सॉफ्ट थी और शायद ईविल डॉग के लिए भी ये फर्स्ट टाइम था जब उसने कियानिंग से इतनी सॉफ्ट तरीके से बात करते हुए सुना था। वो थोड़ा सा झिझक जाता है, लेकिन अचानक ही वो सौ फीट का होता है और तुरंत ही एक धीमा रोर करता है, मानो जैसे वो अपने मास्टर को डेथ तक प्रोटेक्ट करने के लिए खड़ा हो। जो सुनकर क्वीन तुरंत ही कहती है, मुझे पता है, इसीलिए मेरी बात सुनो, तुम यहीं मर जाओगे, यहाँ से जाओ। लेकिन वो डॉग वहां से जाने से मना कर देता है। वो तुरंत ही कह, तभी एक आवाज आती है, वास्तव में ये डॉग काफी अच्छा डॉग है, लेकिन अफसोस की बात है अगर ये गलत मास्टर को फॉलो करता है तो वो भी मारा जाएगा। और हवा में खड़ी हुई ये दस सोल धीमी आवाज में बोल रही होती है और इनके पावरफुल प्रेशर के कारण थ्री हेडेड डॉग को भी काफी पेन होने लगता है और बेचारा कांपते हुए अपने घुटने टेक देता है। लेकिन यह कुत्ता तभी आसान थोड़ी था, ये अभी भी पूरी हिम्मत करके खड़ा हुआ होता है। तभी क्यानिंग अपने औरे को अनलेस करती है और उनके औरों को डिस्ट्रॉय करती है। दूसरी तरफ हवा में जियो हेई और जियो बाई भी इस प्रेशर से हिल गए होते हैं और एक ही टाइम पे टेन स्पिरिचुअल किंग्स द्वारा रिलीज की गए पावर से अंडरवर्ल्ड का हर एक इंच इंच कांप गया था और अनगिनत सोल डिस्ट्रॉय हो चुकी थी। दूसरी तरफ क्वीन अभी भी इस प्रेशर में खड़े होने में कैपेबल थी, लेकिन उसके चेहरे पर सीरियस इंप्रेशन थे। वो जानती थी कि हेवनली मैंशन अच्छी तरीके से तैयार होकर आया है। वो तुरंत ही कहती है, आज मुझे हर कीमत पे तुम सबको मारना होगा। तभी वो दस लोग तुरंत ही कहते हैं, क्वीन कियानिंग, जब हमने आज एक्शन ले ही लिया है तो आपके पास बचने का कोई रास्ता नहीं, रेनकार्नेशन की पावर हमें दे दो तो शायद हम विचार कर सकते हैं। ऑब्वियसली इन दस में से एक बोल रहा होता है जो कि इन दस को लीड कर रहा था और इन दस में से ग्रुप का लीडर था, जो देखकर वो आसपास के सीन को देखता और कहता है, इस अंडरवर्ल्ड को देखो, यहाँ हेल जैसी कोई चीज नहीं, कोई ऑर्डर नहीं, कोई रूल नहीं, इसे पूरी तरीके से गड़बड़ कहा जा सकता है। आप इसे जाने क्यों नहीं देते? मेरे हेवनली मैंशन को इसका कारभार संभालने दे, फिर देखे कि इतनी गड़बड़ नहीं होगी। यहाँ पे थ्री हेडेड डॉग भी छोटा होकर क्वीन के पास आ जाता है और जियो ही और जियो बाई भी उसके पास पहुंच गए होते हैं। साथ ही आसमान में वो जो आई और आई होती है उससे ब्लड निकल रहा था। ऑब्वियसली उन्होंने उस आई को फोड़कर उसे अंधा कर दिया था। साथ ही यहाँ पे क्या नहीं उन टेन स्पिरिचुअल बॉडीज के क्वेश्चन का कोई जवाब नहीं देती, बल्कि अपने पैरों से हल्के से वाइट को थपथपाती है और उसकी बॉडी से पर्पल ब्लैक लाइट निकलती है और वो तुरंत कहती है अब जब आप आ ही गए हैं तो मैं आपको पीछे हटने बिल्कुल नहीं दूंगी। टेन ग्रेट स्पिरिचुअल किंग्स, अब आप यहाँ आए हैं तो यहीं रुकिए। जिसके बाद कियानिंग तुरंत ही कहती है अंडरवर्ल्ड के ऑर्डर से मैं सभी घोस्ट और सोल्स को अंडरवर्ल्ड को सील करने का ऑर्डर देता हूँ लाखों वर्षों के लिए। उसकी आवाज दबंग तरीके से चारों तरफ फैलने लगती है, जिस सभी घोस्ट और सोल्स चिल्लाने लगते हैं। अंडरवर्ल्ड के ऊपर आई हुई दरारें अचानक ही कांपने लगती हैं और ठीक होने लगती हैं। आकाश अंधेरा हो जाता है और एक लाल बादल चारों तरफ छा जाता है और रेड मून ऊपर दिखाई देता है। ऐसा लग रहा था जैसे अंडरवर्ल्ड को वास्तव में वापस से शुद्ध किया जा रहा है। जो देखकर टेन स्पिरिचुअल किंग्स तुरंत ही कहते हैं डैम इट, इसे अंडरवर्ल्ड को सील करने मत दो। जो देखकर बाकी के नौ किंग्स भी अपना सिर हिलाते हैं और अपने पावरफुल ऑरे को अनलेस करते हैं, जिससे एक पावरफुल एनर्जी चारों तरफ अंडरवर्ल्ड में फैल जाती है, जो अंडरवर्ल्ड पे फैली हुई दरारों को भरने से रोकने की कोशिश कर रही होती है। लेकिन अंडरवर्ल्ड के ऊपर आसमान में जो दर्जनों दरारें थीं वो एक बेहद तेज स्पीड के साथ भर रही होती हैं और जब ये टेन बॉडीज उसे खोलने की कोशिश करती है तो पाती हैं कि ये लगभग इम्पॉसिबल है। जो देखकर वो तुरंत ही कहते हैं क्या नहीं, ऐसा करके तुम खुद को डिस्ट्रॉय कर रहे हो। वो पर्सन गुस्से में दहाड़ रहा होता है। उसने समझ लिया था कि अब अंडरवर्ल्ड को सील कर दिया गया है, ना अंदर के लोग बाहर निकल सकते और ना बाहर के लोग अंदर आ सकते। तभी क्यानिंग अपना सिर उठाते हुए उन दस ग्रेट किंग्स की तरफ देखते हुए कहती है तो यहाँ पे हाई लेवल के ग्रेट टेन सोल किंग है हेवनली मैंशन के। जब आप अंडरवर्ल्ड में यहाँ तक इतना कुछ प्लान करके आए तो क्या आपने इस एंडिंग का अंदाजा नहीं लगाया था? और इसके बाद ब्लैक ड्रैगन थ्रोन एक बार फिर से कियानिंग के पीछे दिखाई देता है, जिस पे वो आलसी होकर बैठ जाती है, बिल्कुल एक क्वीन के बिहेवियर की तरह। और टेन स्पिरिचुअल ग्रेट किंग्स का सामना करते हुए उसकी आंखें अभी भी शांत होती हैं, साथ ही उसकी आंखों में एक जरा सा भी फ्लक्चुएशन नहीं होता। जिसके बाद क्यानिंग तुरंत ही कहते हैं तो क्या आप सभी लोग बैठकर चाय पीना चाहेंगे या फिर आप लड़ना चाहते हैं? और ऐसा कहते हुए क्वीन की बॉडी से एक पावरफुल ऑरा निकलता है, जिसने टेन स्पिरिचुअल किंग को लगभग थोड़ा सा अनबैलेंस कर दिया होता है, क्योंकि इस पावरफुल पावर में रेइंकार्नेशन की पावर थी। जो देखकर वो दस लोग तुरंत ही कहते हैं क्यानिंग तुम्हें पता होना चाहिए, अगर हम तुम्हारे साथ स्ट्रिक्ट फाइट करते हैं तो भले ही तुम्हारे पास पावर ऑफ रेइंकार्नेशन है, फिर भी हम तुम्हारे साथ डेथ तक लड़ सकते हैं। ऑब्वियसली उसकी जो बात थी वो धमकी से भरी हुई थी और किलिंग इंटेंट ऑरे से। यहाँ पे उन्हें देखकर जो क्यानिंग होती है वो तो काफी शांत होती है और उसके चेहरे पे एक स्माइल जो कि ऑब्वियसली एक एरोगेंट स्माइल होती है और वो तुरंत ही कहती है तो क्या आप घबरा रहे हैं? जो देखकर वो बंदा तुरंत ही कहता है चुटकुला, मेरे हेवनली मैंशन को किसी से डर नहीं लगता। जो देखकर क्यानिंग तुरंत ही कहती क्या तुम सच में नहीं डरते? और वो थोड़ा सा स्माइल करती है और पावर ऑफ रेइंकार्नेशन उन दस स्पिरिचुअल किंग्स के चारों तरफ घूमने लगते हैं। और इसके बाद वो तुरंत ही कहती ओह मैं तो तुम्हें बताना ही भूल गई, अंडरवर्ल्ड सील हो चुका है, तो आप अगर यहाँ पे मर भी जाएंगे तो आपके पास रेनकार्नेशन का कोई रास्ता नहीं। मैं तुम लोगों को प्रिजन में डाल दूंगी जहां तुम्हारा रेनकार्नेशन कभी नहीं होगा और मेरे डॉग तुम्हारी सारी सोल खा जाएंगे। जो देखकर तो थ्री हेडेड डॉग अपने मुंह से लार बहाता हुआ दिखाई देता है कि अब उसे अच्छा खाना मिलने वाला है। और इसके बाद रेनकार्नेशन की पावर से एक एक थ्रेड क्रिएट होता है जो टेन सोल से टच होता है और ये लोग बुरी तरीके से पीछे हटते हैं, लेकिन कोई फर्क नहीं पड़ता कि उनकी स्पीड कितनी थी। पावर ऑफ रेनकार्नेशन के थ्रेड की पावर उनसे काफी स्पीड से थी और वो कंटिन्यू उसका पीछा कर रही होती है और उन्हें चारों तरफ लपेट लेती है। उन्होंने कितनी भी कोशिश क्यों ना की हो, इससे कोई फायदा नहीं हुआ था। जो देखकर स्पिरिट किंग बॉस जो उन लोगों का था वो तुरंत ही कहता है अंडरवर्ल्ड को मारने के लिए मिलकर काम करें, मैं भी जानना चाहता हूँ कि रेनकार्नेशन पावर कितनी अजीब है। पावर ऑफ रेनकार्नेशन से उसकी खोपड़ी सुन्न हो चुकी होती है और इसके बाद उन सभी लोगों की बॉडी से पावरफुल इमॉर्टल पावर रिलीज होती है जो पूरे अंडरवर्ल्ड को कपा देती है। और ये सभी लोग अंडरवर्ल्ड की तरफ, अंडरवर्ल्ड के अंदर की तरफ भागने लगते हैं और अपनी पावर के साथ सब कुछ डिस्ट्रॉय कर रहे होते हैं। और इन्हें सामने की तरफ आता हुआ देखकर थ्री हेडेड डॉग तुरंत ही अपनी फ्लेम को एक्टिवेट कर लेता है और किसी भी टाइम पे इसे लड़ने के लिए तैयार होता है। तभी अचानक ही कियानिंग एक इशारा करती है और टेन स्पिरिचुअल किंग्स की आकृति अचानक ही हवा में रुक जाती है और फिर उन सभी के फिगर से अचानक एक एक हेड निकलते हैं और देखते ही देखते ये अनगिनत हेड हो जाते हैं जो उनकी स्किन से निकल रहे होते हैं और इस टेन स्पिरिचुअल किंग्स की पूरी बॉडी पर ह्यूमन फेसेस दिखाई देने लगते हैं। जो देखकर कियानिंग तुरंत ही कहती है, ये पता चला जिन सोल्स ने आपसे हार मान ली आपने उनकी सोल को ही अब्जॉर्ब कर लिया। कोई सरप्राइज की बात नहीं कि आपका बिहेवियर इतना बुरा है, लेकिन क्या आप नहीं जानते कि अंडरवर्ल्ड वो जगह है जिसका रिलेशन डायरेक्ट सोल से है? तो आप वास्तव में हमारे बिजनेस में इंटरफेयर कर रहे हैं और रूल्स को चेंज करने की कोशिश कर रहे हैं। तो वास्तव में एक बच्चा एक बीम के सामने खड़े होने की कोशिश कर रहा है। आप अपनी स्ट्रेंथ को कुछ ज्यादा इंपॉर्टेंस देते हैं। इस टाइम पे टेन स्पिरिचुअल बॉडीज के चेहरे पर काफी दर्द दिखाई दे रहा होता है। पावर ऑफ रेनकार्नेशन की केवल एक क्लस्टर ने ही इन टेन ग्रेट किंग्स को पूरी तरीके से उदास कर दिया था। हालांकि ये लॉन्ग टाइम तक नहीं चलता क्योंकि ये टेन ग्रेट किंग्स आखिरकार अभी भी इमॉर्टल गॉड थे, लेकिन अब जब वो ठीक हुए तो उनकी आंखों में एक डर था। वो तुरंत ही स्पिरिट बॉस कहता है, एक साथ अटैक करो। वो हार मानने को तैयार नहीं था। उसे पता था कि अगर कियानिंग को मार दिया गया तो ही कुछ हो सकता है, वरना वो कभी भी अंडरवर्ल्ड से बाहर नहीं जा पाएंगे। जो देखकर दस के दस लोग से हिलाते क्योंकि पीछे हटने का कोई रास्ता नहीं था। और पावरफुल इमॉर्टल पावर उनकी बॉडी से निकलती है जो एक साथ मिलकर आगे की तरफ बढ़ती है और ऑब्वियसली एक साथ इनकी जो पावर थी वो पूरे एक एरिया को डिस्ट्रॉय करने के लिए भी पर्याप्त से ज्यादा थी। लेकिन ऑब्वियसली ये कोई नॉर्मल एरिया नहीं था बल्कि पॉपुलर अंडरवर्ल्ड था। यहाँ पे टेन स्पिरिचुअल किंग्स की पावर ने काफी ज्यादा प्रेशर बनाया था, जहाँ पे थ्री हेडेड डॉग भी काफी ज्यादा उदास होता है और प्रेशर के कारण चिल्ला रहा होता है। दूसरी तरफ है कियानिंग जो ब्लैक ड्रैगन थ्रोन के ऊपर बैठी हुई होती है, अपने हाथ को ऊपर उठाती है और हल्के से उसे हिलाती है और ऐसा लगता है जैसे क्वीन ने पूरे आसमान को ही पकड़ लिया हो और उनकी पावर को तुरंत ही वो सप्रेस कर देती है। जो देखकर वो तीनों समझ जाते हैं, वो दस के दस लोग समझ जाते हैं कि उन्होंने वास्तव में क्वीन को कुछ ज्यादा ही अंडर एस्टिमेट कर दिया है।
वो तुरंत ही कहता है डैम इट, वो बहुत स्ट्रांग है, ऐसा लगता है कि उसे हराने के लिए हम केवल एक ही तरीका यूज कर सकते हैं, फॉर्मेशन क्रिएट करो और सारी पावर मुझे दो। मुझे अभी भी विश्वास नहीं हो रहा कि मैं इसे एक छोटी सी लड़की को नहीं हरा सकता, वो भी दस लोगों की पावर के साथ। जो सुनकर नौ के नौ लोग बिल्कुल भी संकोच नहीं करते और अपनी पूरी की पूरी पावर को और अनगिनत सोल्स को बाहर निकालकर बॉस के बॉडी के अंदर ट्रांसफर कर देते हैं, जिसके कारण स्पिरिट किंग बॉस, जिसके बाल ऑब्वियसली काले थे, अचानक ही सिल्वर कलर में बदल जाते हैं और उसकी पावर बढ़ जाती है। जिसके बाद वो तुरंत ही कहता है क्या नहीं, अगर तुम मेरे इस अटैक को झेलती हो तो भले ही तुम आज जिंदा बच जाओ, तुम जिंदगी में कभी भी चलने और पावर में कल्टीवेट करने लायक नहीं होगी। ऐसा कहते वो काफी सीरियस होता है, साथ ही उसकी स्पीड काफी बढ़ गई होती है। जैसे ही वो सामने आता है क्वीन कियानिंग जो ड्रैगन थ्रोन पे बैठी हुई होती है, उसकी आंखों में एक लाइट ग्लो होती है। उसी टाइम पे उसके मुंह से थोड़ा सा ब्लड निकलता है, लेकिन वो तुरंत ही हाथ के एक फ्लैश के साथ उसे गायब कर देती है। उसके चेहरे पर केवल एक एटीट्यूड और लग्जीरियस ऑरा होता है और चेहरे पर एक स्माइल, और हवा में खड़े स्पिरिट किंग बॉस को देखते हुए उसका चेहरा और भी क्रूअल हो गया होता है। दूसरी तरफ स्पिरिट किंग बॉस की बॉडी से निकलने वाला ऑरा आसपास के अंडरवर्ल्ड को फ्लक्चुएट कर रहा होता है। तभी कियानिंग तुरंत ही कहती है इमॉर्टल क्या है? इमॉर्टल का मतलब है रेइंकार्नेशन को क्रॉस कर जाना और उसके बाद ही तुम इमॉर्टल बन सकते हो। और अगर ऐसा है तो फिर पावर ऑफ रेइंकार्नेशन के बारे में क्या? चलो आज देख ही लेते हैं कि पावर ऑफ रेइंकार्नेशन की लेजेंडरी पावर कितनी स्ट्रांग है। स्पिरिट किंग बॉस जो कि लगभग अनबीटेबल लग रहा होता है, कियानिंग की इस बात को सुनकर कियानिंग काफी जमाई से ऐसा बोलती है और अचानक ही ड्रैगन थ्रोन के नीचे ब्लैक लिक्विड अचानक ही हवा में भर जाता है और स्पिरिट किंग बॉस की तरफ बढ़ने लगता है और अनगिनत तंबुओं में बदल जाता है, जो देखकर वो बंदा तुरंत ही कहता है तुम इडियट हो क्वीन, तुम मेरे टेन स्पिरिचुअल किंग की कंबाइंड पावर को कम कैलकुलेट कर रही हो। और ऐसा कहते हुए वो सामने के ब्लैक लिक्विड को देखता है, साथ ही उसकी बॉडी पर भी एक गोल्डन कलर था और तुरंत ही उसकी बॉडी का गोल्डन लिक्विड और यह ब्लैक लिक्विड तुरंत ही एक दूसरे से टकराते हैं, जिससे एक खतरनाक एनर्जी स्टॉर्म क्रिएट होता है। हालांकि यहाँ पे कियानिंग जो ड्रैगन थ्रोन पर बैठी हुई होती है बिल्कुल आराम से बैठी थी, उसे पता था स्पिरिट किंग बॉस भी नहीं बच सकता। साथ ही ये एनर्जी स्टॉर्म देखते ही देखते पूरे सिक्स्थ प्रिजन को कवर कर लेता है। आसपास के सभी पहाड़, नदियां, मैदान हिलने लगते हैं और इसके ऊपर की लेयर हटते ही real sixth layer prison appear होता है, जो ऑब्वियसली पनिशमेंट की जगह थी। हर तरफ पिघला हुआ लावा, अनगिनत घोस्ट जो चीख रहे होते हैं अपने पापों के लिए, गिल्टी फील कर रहे होते हैं, उनका रेइंकार्नेशन कभी नहीं हो सकता। उन्हें अपनी सारी जिंदगी यहीं झेलकर अपने पापों के लिए प्रायश्चित करना था। साथ ही ब्लैक लिक्विड और गोल्डन लिक्विड एक दूसरे को टैकल करते हुए डिस्ट्रॉय कर देते हैं और फाइट अभी स्टार्ट हुई थी। स्पिरिट किंग के हाथों के निशान बदल रहे होते हैं और उसका तियानसान माउंटेन एक लाख फीट में बदल जाता है, जो कि ऑब्वियसली काफी पावरफुल था। और उसकी जायंट शैडो से ब्लैक ड्रैगन थ्रोन भी घिरा हुआ होता है और क्वीन के चेहरे पर एक स्माइल होती है। वो तुरंत ही कहती है मेरे अंडरवर्ल्ड के अंदर मेरी ही चीजों का यूज, क्या आप वास्तव में मेरे ही तियानसान माउंटेन से मेरे ही घोस्टों को सप्रेस करना चाहते हैं? और इसके बाद वो तियानसान माउंटेन की तरफ देखती है और अचानक ही पूरा माउंटेन कांपते हुए रुक जाता है और अचानक ही स्पिरिट किंग को फील होता है कि यह माउंटेन उसके कंट्रोल से बाहर जा रहा है।
तभी ये माउंटेन जो पूरी तरीके से कियानिंग को सप्रेस करने के लिए आगे बढ़ रहा था, अचानक ही अपनी डायरेक्शन को बदल देता है और वास्तव में उसकी तरफ बढ़ने लगता है। ऑब्वियसली ये जो माउंटेन था कोई ऐसी चीज नहीं थी जिसे कोई भी कंट्रोल कर पाए ऑब्वियसली, लेकिन केवल कियानिंग की एक उंगली उठाते ही इस माउंटेन ने अपनी पूरी की पूरी पावर बदल दी होती है। जिसके बाद कियानिंग अपने हाथ को आगे करती है और ये माउंटेन तुरंत ही छोटा हो जाता है और उसके हाथ में आ जाता है। वो तुरंत ही कहती है मुझे अभी भी इसे अपने पास रखने की जरूरत है इमॉर्टल एम्परर के लिए। ये आपके हाथों में अगर डिस्ट्रॉय हो जाता है तो ये इसके लायक नहीं होगा। तभी अचानक वहाँ पे एक पर्सन घोस्ट स्पिरिट अपीयर होती है जो इस माउंटेन को देख रही होती है और उसकी आंखों को देखते हुए उसकी आंखों में एक फैमिलियर सा इंप्रेशन होता है। साथ ही उसी फिगर के बगल में एक ओल्ड मैन सा दिखने वाला घोस्ट होता है जो कहता है ऐसा लगता है ये माउंटेन मुझसे फैमिलियर है, मैं इसे जानता हूँ। जो देखकर वो ओल्ड घोस्ट तुरंत ही कहता है यो हाइनेस लुनबांग, ये माउंटेन अपने आपके पिछली लाइफ का ट्रेजर था, ये आपका है यो हाइनेस। साथ ही ऐसा कहते वो काफी रिस्पेक्टेडली कह रहा होता है, जो सुनकर वो बच्चा तुरंत ही कहता है क्या वास्तव में, तब तो मुझे जल्दी से बड़ा होना होगा। उस बच्चे के चेहरे पे हल्के से लाल निशान होते हैं और वो तुरंत ही कहता है मैं सिस्टर प्लूटो को इन एनिमीज के साथ निपटने में मदद करूंगा, प्लूटो यानी क्या नहीं। साथ ही ऐसा कहते हुए ये बच्चा काफी सीरियस होता है और ये ओल्ड घोस्ट काफी रिस्पेक्टेडली अपना सिर लाते हुए चुप हो जाता है और कहते हैं ठीक है तो चलो वापस चलते हैं और देखते हैं कि क्या ब्रदर तियानजांग जाग गए हैं या नहीं। और ऐसा कहते हुए वो वापस से फेंगदू सिटी के अंदर कूद जाते हैं। दूसरी तरफ फेंगदू में एम्परर तियानजंग जिन्हें ड्रैगन कपड़े में लपेटकर भेज दिया गया था, इस टाइम पे एक स्पिरिचुअल स्प्रिंग के सामने लेटे हुए होते हैं। उनकी बॉडी की टूटी हुई हड्डियां काफी स्पीड से रिकवर हो रही होती है और घाव पलक झपकते ही ठीक हो चुके होते हैं। और इसके बाद बेहोश तियानजंग तुरंत ही कहते हैं रॉयल हाइनेस प्लूटो मिंगयू जियो मिंगयू, जियो यान की बेटी है रे बाबा। उसकी भौहें सिकुड़ी हुई होती हैं, बेहोश होते हुए भी बस यही नाम ले रहा होता है। जो सुनकर वो बच्चा तुरंत ही कहता है क्या ब्रदर तियानजंग और सिस्टर कियानिंग हस्बैंड और वाइफ हैं। और ऐसा कहते हुए वो बच्चा स्पिरिचुअल फॉन्ट के सामने तियानजंग को देखता है, जो देखकर वो तुरंत ही कहता है ओल्ड घोस्ट ठीक है अभी आपको ऐसा कहने की कोई जरूरत नहीं, योर हाइनेस अभी भी आप काफी यंग है, आप जब बड़े होंगे तो आप इन चीजों को समझ जाएंगे। और ऐसा कहते वो अपने सिर को हिलाता है। तभी वो बच्चा तुरंत ही कहता है मैं अगर आपको बता दूं तो पिछली बार जब मैंने ब्रदर चियानजंग को देखा था तो वो सिस्टर कियानिंग के साथ गंदी हरकतें कर रहे थे। और ऐसा कहते उस बच्चे का चेहरा लाल होता है, ऑब्वियसली छोटा सा था और अमेच्योर था। और उस बच्चे की बात को सुनकर ओल्ड घोस्ट अपना सिर नीचे कर लेता और कुछ भी बोलने की हिम्मत नहीं करता। दूसरी तरफ अंडरवर्ल्ड के सिक्स्थ प्रेजन पर कियानिंग और स्पिरिट किंग के बीच में फाइट छिड़ गई होती है और दोनों की फाइट के कारण अंडरवर्ल्ड कांप रहा होता है। यहाँ पे कियानिंग के अटैक से स्पिरिट किंग की बॉडी काफी पीछे तक जाती है और उसके चेहरे पे हेल्पलेस स्माइल होती है। वो तुरंत ही कहता है कियानिंग क्या तुम्हारी पावर बस इतनी ही है, क्या तुम्हें पता है मैंने जो पावर यूज की वो मेरी सिक्सटी परसेंट पावर से भी कम है। दूसरी तरफ कियानिंग के हाथ में ऑब्वियसली डेथ सिकल होता है और उसके स्वर अभी भी आलसी होते हैं और वो तुरंत ही कहती है मैं कहूँ तो आप सिर्फ एक मिथ हैं, आपके टेन एम्परर्स की जो सोल है वो अभी भी बहुत वीक है, ऐसा लगता है कि आपकी हेवनली मेंशन वास्तव में पावरफुल नहीं। दूसरी तरफ उस स्पिरिट किंग की बॉडी से सोल्स के चेहरे काफी क्रुएल्टी से चीख रहे होते हैं, जैसे वो किसी भी टाइम पे उसकी बॉडी से निकलने के लिए तैयार हो। जो देखकर स्पिरिट किंग अचानक ही अपने हाथों में एक पावरफुल एनर्जी को कंडेंस करने लगता है और वो तुरंत ही कहता है निर्वाणा लाइट, ये हमारे हेवनली मेंशन की एक अनूठी स्ट्राइक टेक्नोलॉजी है और इसकी पावर अपने आप में भी काफी खतरनाक है। और इसके बाद निर्वाणा लाइट से खतरनाक ऑरा प्रोड्यूस होता है, जिसके कारण पीछे का थ्री हेडेड डॉग जियो हेई और जियो बाई दोनों काफी हैरान होते हैं और टेंशन में होते हैं। वो तुरंत ही कहता है, बंदा मेरे हेवनली मैंशन की डिस्ट्रक्शन पावर अनगिनत रियलम्स को कांपने पर मजबूर कर सकती है। टेन ग्रेट स्पिरिट किंग आज ये फाइट जरूर जीतेंगे। अंडरवर्ल्ड मेरी हेवनली मैंशन का होगा। हेवनली मैंशन के सोल्जर्स केवल ये फाइट देख सकते थे और रोर कर रहे होते क्योंकि उन्हें लग रहा होता फाइट जीत गए। जो सुनकर जियो हेई, जियो वाई और थ्री हेडेड डॉग उनके रोर को सुनकर तुरंत ही गुस्से में हेवनली मैंशन के सोल्जर्स के ऊपर टूट पड़ते हैं। दूसरा स्पिरिट किंग का बॉस जिसके हाथ में कोल्ड पावर थी और एक खतरनाक ऑरा, ऐसा लग रहा था वो अंडरवर्ल्ड के खिलाफ लड़ने के लिए अपनी पावर का पूरा यूज करने वाला है, क्योंकि उसे पता था कि चाहे कुछ भी हो ये एरिया कियानिंग का एरिया है, यहाँ जितनी देर होगी उसके लिए उतना ही नुकसानदायक। दूसरा कियानिंग की आंखें काफी आलसी तरीके से खुल रही होती है और बंद हो रही होती हैं। वो तो अभी भी आलसी थी इस पावरफुल अटैक के सामने। आखिरकार ये अंडरवर्ल्ड था और वो यहाँ की क्वीन, उसके लिए डरने की कोई बात ही नहीं थी। हालांकि अगर ये जगह कहीं और होती तो उसे स्पिरिट किंग के साथ फाइट करते हुए थोड़ा सा अलर्ट रहना पड़ता, लेकिन बैड लक था कि ये सब अंडरवर्ल्ड में था जहां वो अपनी थॉट से ही हर एक चीज को बदल सकती थी। जिसके बाद वो तुरंत ही अपने पैरों को हिलाते हुए कहती है, मुझे वास्तव में खेद है, लेकिन मैं तो आपको बताना ही भूल गई कि मैं जब से फाइट कर रही हूँ आपसे, मैंने सिर्फ अपनी पावर का टेन परसेंट ही यूज किया है। और इसके बाद क्वीन के हाथ का जो डेथ सिकल होता है वो पूरा ब्लैक हो जाता है और एक ब्लैक लाइट उसके पैरों के नीचे फैलने लगती है और आसपास के एरिया को मकड़ी के जाले की तरह सील कर देती है। आसपास का पूरा एरिया सील होने के बाद अचानक ही क्वीन की आंखों से पर्पल बैगनी लाइट निकलने लगती है, जिसके बाद वो तुरंत ही कहती है, अब अगला कदम यह है कि मुझे आपको ये बताना है अंडरवर्ल्ड क्या है और रेनकार्नेशन क्या है। और उसके इतना कहते ही मानो ऐसा लगा हो जैसे पूरा अंडरवर्ल्ड कांप गया हो। जो देखकर स्पिरिट किंग बॉस हंसने लगता है। उसे लग रहा था कि उसकी जो ये अटैक है सब चीज फाड़ कर रख देगी। अंडरवर्ल्ड के अंदर ब्लैक लाइट का सामना करते हुए वो बिल्कुल भी डरा हुआ नहीं होता। आखिरकार उसने हेवन मैंशन की निर्वाणा लाइट को अपने एक्सट्रीम लेवल तक पा लिया था और उसके हाथ की निर्वाणा कोल्ड लाइट अनगिनत निर्वाणा लाइट से बनी है, जो कि चमकती तलवार की ब्लेड की तरह है। जिसके बाद वो तुरंत ही पलक झपकते कियानिंग के पास पहुंचता है और पूरी एनर्जी को कियानिंग की तरफ बढ़ा देता है और उसके चेहरे पर एक क्रेजी स्माइल होती है। दूसरी कियानिंग के आसपास ब्लैक लाइट का एक बैरियर होता है, जैसे ये लाइट काट रही होती है और आखिरी लेयर को काटते ही वो लाइट केवल क्वीन से दस फीट की दूरी पर होती है। और इसके बाद स्पिरिट किंग सीधा ही क्वीन की तरफ बढ़ जाता है, जैसे वो एक ही अटैक में उसे मारने वाला हो। और इसके बाद वो चिल्लाते हुए कहता है, गो टू हेल कियानिंग, और अपने अटैक को उसकी तरफ बरसा देता है। दूसरी तरफ कियानिंग का चेहरा बिना किसी इंप्रेशन के शांत होता है और अपने हाथ के डेथ सिकल को पकड़े हुए होता है। साथ ही ये काफी नॉर्मल औरत से भरा हुआ फील हो रहा था, लेकिन इसके अंदर एक अनबीटेबल डेंजरस एनर्जी होती है, जिसके बाद डेथ सिकल आखिरकार पावरफुल रूल करता है। और इसके अंदर कोई इमॉर्टल पावर नहीं थी, ना कोई इमॉर्टल एनर्जी, ये पावर थी पावर ऑफ रेनकार्नेशन, जो कियानिंग की पावर थी जिसे वो रूल करती थी।
जो इतनी पावरफुल थी कि शायद ही टेन स्पिरिचुअल किंग्स ने इसकी उम्मीद की हो। हवा में एक बूम की आवाज़ आती है और डेथ सिकल अचानक ही बाहर निकलता है और सीधा ही निर्वाणा कोल्ड लाइट को डिस्ट्रॉय कर देता है। नाइन घोस्ट एम्परर जब ये देखते हैं तो वो हंसने लगते हैं। उन्हें लग रहा होता है कि यह कभी भी इसे डिस्ट्रॉय नहीं कर पाएगी, क्योंकि इस लाइट के सामने यह डेथ सिकल काफी फीका लग रहा था। इसीलिए इन्हें लग रहा था कि सोल किंग के सामने क्यानिंग का कोई भी मैच नहीं। लेकिन जैसे कि इन बेचारों ने सोचा था कि क्यानिंग बड़ी आसानी से मार दी जाएगी, वैसा कुछ भी नहीं होता, बल्कि दोनों एनर्जी टकराते ही एक ब्लास्ट होता है और पूरा सिक्स्थ प्रिजन पिघले हुए लावे में बदल जाता है और एक ज्वालामुखी विस्फोट होता है। हर जगह लावा फैलने लगता है, जिससे इम्पैक्ट में आने के डर से नाइन स्पिरिचुअल किंग तुरंत ही हवा में तैरने लगते हैं। इतनी पावरफुल पावर के सामने अगर ये अंडरवर्ल्ड नहीं होता तो बाकी के अदर रियलम टुकड़े टुकड़े हो गए होते। हेवनली मैसन के काफी सारे सोल्जर्स के इम्पैक्ट में आते हैं। थ्री हेडेड डॉग जियो हे जियो बाई जो ब्लैक और व्हाइट थे, वो भी इस एनर्जी के इम्पैक्ट में आकर घायल हो जाते हैं। उन्होंने देखा था कि एक गोल्डन लाइट और ब्लैक लाइट, गोल्डन लाइट और ब्लैक लाइट एक दूसरे से फाइट कर रही है, जिससे आसपास का स्पेस तक क्रैक हो रहा था और एक पावरफुल एनर्जी स्टॉर्म ने इन तीनों, इन सभी स्पिरिट किंग्स को कवर कर लिया था। यहाँ पे केवल दो फिगर देखी जा सकती थी, एक स्पिरिट किंग था और दूसरा थी क्यानिंग। दोनों अटैक एक दूसरे को सप्रेस कर रहे होते हैं। तभी नाइन किंग्स तुरंत ही कहते हैं, बॉस अभी तक क्यों नहीं जीते? उन्हें लग रहा था इस अटैक के साथ क्यानिंग एक ही अटैक में खत्म। अब बताना मुश्किल था कि कौन जीत रहा है कौन हार रहा है। आखिरकार ये पावरफुल पावर उन्होंने अपनी पावर को जोड़कर भी बनाई थी। उन्हें उम्मीद था कि भले ही क्यानिंग के पास रेनकार्नेशन की पावर हो, उनके हेवनली मेंशन की पावर ऑफ डिस्ट्रक्शन के सामने वो नहीं बच पाएगी। और ये टक्कर दर्जनों सांसों तक चलती है और दोनों ही फिगर एक दूसरे से अलग हो जाते हैं। दूसरे क्यानिंग के मुंह से तुरंत ही ब्लड निकलता है और उसका चेहरा पीला पड़ गया होता है, जो देखकर स्पिरिचुअल किंग जो नाइन होते हैं वो अचानक ही हंसने लगते हैं। उन्हें लग रहा होता है कि रिजल्ट साफ है और वो तो तीन, वो नाइन के नाइन स्पिरिचुअल किंग तुरंत ही कहते हैं, प्लूटो यानी क्यानिंग हमारे हेवनली मेंशन की पावर सभी रियलम्स में सबसे पावरफुल है। अंडरवर्ल्ड में आपके लिए भी यही कहा जा सकता है, लेकिन आप हमसे स्ट्रांग नहीं। उन्हें लग रहा होता है कि अब तो क्यानिंग क्या ही जीतेगी, फाइट तो साफ हो गई। उनकी ईगो फुल स्माइल चारों तरफ अंडरवर्ल्ड में फैलने लगती है। दूसरी तरफ क्यानिंग के मुंह से ब्लड निकल रहा होता है और उसके चेहरे पर अभी भी आलसी इंप्रेशन होते हैं और वो अपने पैरों को कर करके वापस से थ्रोन पर बैठ जाती है और स्पिरिट किंग बॉस को देखती है। देखती तक नहीं बल्कि वो नाइन स्पिरिट किंग्स को देखती है जो ईगो फुल तरीके से हंस रहे थे। उनकी हंसी अचानक ही धीरे धीरे कमजोर हो जाती है और फिर गायब हो जाती है और चेहरे पर होता है डर। वो देखते स्पिरिट किंग बॉस के मुंह से तुरंत ही ब्लड का एक बड़ा सा टुकड़ा निकलता है। उसके हाथ पैर डेथ लाइट से पूरी तरीके से कवर होते हैं और काले हो गए होते हैं और काली लाइट धीरे धीरे उसे कवर करती जा रही होती है और उसकी पूरी बॉडी ब्लैक लाइट में बदल जाती है और उसकी बॉडी फटकर अनगिनत ब्लैक ड्रॉप में बदल जाती है। और ये देखकर नौ स्पिरिट किंग की आंखें सिकुड़ गई होती हैं और वो क्यानिंग को इंटरेस्टेड तरीके से देख रहे होते हैं। उन्होंने देखा था कि क्यानिंग ने उनके बॉस को मार दिया और मारकर सीधे ही खत्म कर दिया, जिससे उन लोगों को विश्वास नहीं होता। उन सभी लोगों के चेहरे पर अब काफी खतरनाक डर था। वो यहाँ से भागना चाहते थे। उन्हें बिल्कुल भी उम्मीद नहीं थी कि वास्तव में उन्हें ऐसा देखने को मिलेगा। जाहिर सी बात है, चाहे वो नाइन स्पिरिचुअल किंग हो या बॉस, सभी ने प्लूटो की यानी कि क्यानिंग की पावर को कम करके कैलकुलेट किया था, क्योंकि पावर ऑफ रेनकार्नेशन के सामने कोई भी इमॉर्टलिटी नहीं है। वो तुरंत ही कहते कैसे, ये कैसे पॉसिबल है? ऑब्वियसली यार अगर इमॉर्टलिटी की पावर एग्जिस्ट कर जाती तो रेनकार्नेशन की पावर एग्जिस्ट नहीं करती, क्योंकि तुम अमर हो गए तो फिर तुम मरोगे नहीं, तुम मरोगे नहीं तो रेनकार्नेशन की पावर की जरूरत ही क्या है। इसीलिए भले ही तुम अमर हो, तुम अभी भी पावर ऑफ रेनकार्नेशन के अंदर आते हो, वो तुम्हें डिस्ट्रॉय जरूर कर सकती है। मियाँ बाप बाप होता है। ओह सॉरी, ये तो मम्मी है। वो तुरंत यही चिल्ला रहे होते हैं कैसे हो सकता है बॉस, कैसे हार सकते हैं। उन्हें पता था अब उनका भी यही हश्र होने वाला है। वो तुरंत ही कहते हैं हालांकि बॉस हार गए, ये भी तो इंजर्ड हो चुकी है, हम लोग उसे निश्चित तौर पर हरा देंगे। जो देखकर अगला बंदा तुरंत ही कहता है यान तियान, तुम्हें पता होना चाहिए कि हमारा एक साथ लड़ना उसके साथ इम्पॉसिबल है, उसके पास रेनकार्नेशन की पावर है, हमें पीछे हटना चाहिए। इनके बीच में अब फाइट होने लगती है, जो देखकर वो बंदा तुरंत कहता है ये बियून, आप हजारों साल से मेंशन से जुड़े हुए हैं, आप इतने फट्टू कैसे हो सकते हैं? क्या आपको लगता है हमारे पास अभी पीछे हटने का रास्ता है? साथ ही इन लोगों को लड़ते हुए देखकर कियानी काफी आराम से इन्हें देख रही होती है और एंजॉय कर रही होती है आज के माहौल को। स्पिरिट किंग को मार देने के बाद बाकी सभी नौ लोगों की पावर इक्वली मैच होती थी, इसीलिए ऑब्वियसली कोई किसी की बात नहीं मान रहा था। तभी कियानी की आवाज आती है, मैं अब इसे और बर्दाश्त नहीं कर सकती, आप लोग बहुत शोर कर रहे हैं। जो सुनकर नाइन किंग अचानक ही चौंक जाते हैं और तुरंत ही कहते हैं क्या नहीं, चलो इस मामले को जाने देते हैं, आप हमें जाने दें, मैं गारंटी दे सकता हूं कि दस लाख वर्षों के भीतर हेवनली मेंशन कभी भी अंडरवर्ल्ड के मामलों में इंटरफेयर नहीं करेगा, ये आपके लिए और मेरे लिए दोनों के लिए अच्छा होगा। और ई नाम की सोल तुरंत ही ऐसा कहती है, लेकिन यहाँ पे क्यानिंग तुरंत ही स्माइल करती है और तुरंत ही कहती है मुझे लगता है कि तुम्हारे पास मेरे साथ मोल भाव करने की ताकत नहीं है ना। जो सुनकर नाइन एम्परर के इंप्रेशन बदल जाते हैं और उनके दिल में तुरंत ही उन्हें कुछ गलत फील होता है और वो तुरंत ही कहते हैं क्या नहीं, तुम्हें पता होना चाहिए डिवाइन मेंशन में हम सबसे स्ट्रांग नहीं है, अगर आगे के लोग एक्शन लेते हैं तो अंडरवर्ल्ड निश्चित तौर पर पूरी तरीके से डिस्ट्रॉय हो जाएगा, तो आप हमें यहाँ से जाने क्यों नहीं देती। और यांग तियान नाम का बंदा भी यहाँ पे काफी सीरियस था और ये क्यानिंग के ऊपर ही दहाड़ रहा होता है, जो देखकर क्यानिंग कहती है मुझे पसंद नहीं आया और अपने हाथ को हल्का सा स्लैश करती है और दर्जनों ब्लैक स्नेक्स निकलते हैं जो उससे टकराते हैं और यान तियान की बॉडी हवा में ही ब्लास्ट हो जाती है। उसे काफी ज्यादा पेन होने लगता है। वो देखता है कि इस ब्लैक स्नेक के टक्कर के बाद उसकी बॉडी में ब्लैक लिक्विड फैल रहा है और उसकी बॉडी धीरे धीरे डिस्ट्रॉय हो रही है। इमॉर्टल बॉडी ऑब्वियसली डिस्ट्रॉय नहीं होती थी, लेकिन इसकी बॉडी नहीं बदल रही, नहीं बच रही थी, ये धीरे धीरे मेल्ट हो रही होती है, जो देखकर के बाकी के कोई भी पर्सन इन स्नेक के टच में आने की हिम्मत तक नहीं करते और काफी डरे हुए तरीके से तियानिंग को और फिर कियानिंग को देखते हैं। तभी इसी टाइम पे कियानिंग के मुंह से अचानक ही खून की उल्टियां होने लगती हैं, जो देखकर कियानिंग तुरंत ही कहती है डैम इट, ये पॉइजन तो मेरी उम्मीद से भी ज्यादा पावरफुल है। और ये देखकर कि बाकी के स्पिरिचुअल किंग्स काफी ज्यादा खुश होते कि जीत की एक उम्मीद उन्हें मिल सकती थी, लेकिन कोई भी बड़ा कदम उठाने की उन्होंने हिम्मत नहीं की थी। तभी क्यानिक भी इन बचे लोगों को देखते हुए तुरंत ही समझ जाती है उसे इनसे जल्दी ही निपटना होगा, वरना बात खराब हो सकती है। तभी एक बंदा कहता है तुम्हें मेरे हेवनली मेंशन की नाइन्थ सिल्क बॉम्ब सैंड पॉइजन दिया गया है। अगर तुम हमें यहाँ से जाने देते हो तो हम तुम्हें एंटीडोट दे सकते हैं। ऐसा लग रहा था कि बिना एंटीडोट के क्वीन यहाँ पे बच नहीं सकती। साथ ही उसका लहजा यांग तियांग जितना खतरनाक नहीं था, बल्कि ये काफी सॉफ्ट होता है, क्योंकि वो फ्लूट क्वीन को नाराज नहीं करना चाहता था। हालांकि तभी क्यानिंग अपनी ब्रीथ को कंट्रोल करती है और शांति से उसे देखती है। वो तुरंत ही कहती है, मैंने कहा कि अंडरवर्ल्ड में कोई डेथ नहीं है, अगर वो यहाँ है तो ये कुछ भी नहीं, लेकिन तुम्हें हेवनली मैंशन में भेजना ये बहुत मुश्किल है। जो सुनकर एम्परर किंग के यानी स्पीड किंग के इंप्रेशन बदल जाते हैं। वो यहाँ पे पॉइजन से क्यानिंग को धमकाना चाहते थे, लेकिन ऐसा लग रहा था कि क्वीन की नजरों में इस पॉइजन से भी उसकी लाइफ को कोई खतरा नहीं। तभी क्यानिंग तुरंत ही कहती है, आपके बारे में सबसे इडियट बात यह है कि आपने मुझे ये बताया कि आपके पास एंटीडोट है। और इसके बाद वो उंगलियों को चटकाती है और आसमान लाल हो जाता है और रेड मून अपीयर होता है, जो कि रेड नहीं बल्कि ब्लैक होता है। तो ब्लैक लाइट में ब्लैक मून दिख कैसे रहा था राइटर, जिसके कारण इनमें से कोई भी एम्परर हिलने डुलने में भी कैपेबल नहीं था। क्यानिंग तो स्टार्टिंग से ही फंसा हुआ था, उसकी आंखें खून से लथपथ थी। सभी लोग भी बाकी के डरने लगते हैं, जो देखकर यांग तियान तुरंत ही कहता अगर मैं मरा तो मैं यहाँ खुद को एक्सप्लोड कर लूंगा और अंडरवर्ल्ड को तबाह कर दूंगा। और वो धीरे धीरे फूलने लगता है, जो देखकर क्यानिंग का चेहरा अचानक ही मुरझा जाता है। उसने जो पतली बेल्ट पहनी हुई होती वो अचानक ही बाहर निकलती है और ब्लैक लाइट में बदलकर त्यानिंग को कसकर जकड़ लेती है। लेकिन यांग तियान क्रूअल था, इससे पहले ही उसने खुद को उड़ा लिया था और सिक्स्थ प्रिजन को भी, जो देखकर क्वीन के इंप्रेशन बदल जाते हैं और पावर ऑफ रेइनकार्नेशन का यूज करते हुए जियो हे जियो बाई और थ्री हेडेड डॉग को वो बचाती है। जहां तक खुद की बात थी तो वो इस वाइल्ड एनर्जी की चपेट में आ गई थी, लेकिन उसका जो इनर आर्मर था वो काफी स्ट्रॉन्ग था, इसलिए एक हल्के झटके के साथ वो खुद को कंट्रोल कर लेती हैं। हालांकि हेवनली मैंशन के लोग उतने अच्छे नहीं थे, वास्तव में वो सभी लोग जहाज के साथ ही टुकड़े टुकड़े हो गए होते हैं। साथ ही इस पावर के डिस्ट्रक्शन ने अंडरवर्ल्ड के स्पेस पे एक क्रैक कर दिया था और इस लेयर को टुकड़ों में उड़ा दिया था। यांग तियान के डिस्ट्रक्शन के कारण न केवल अंडरवर्ल्ड के अनगिनत घोस्ट सोल्जर्स का सफाया हो गया था, बल्कि हेवनली मैंशन के भी सभी सोल्जर्स खत्म हो गए थे। और इसके खत्म होने के बाद क्यानिंग आखिरकार हवा में आती है, उसका चेहरा थोड़ा सा पीला होता है। वो यांग तियान के सेल्फ डिस्ट्रक्शन की पावर को बैलेंस कर रही होती है, इसीलिए उसे बड़ी मात्रा में पावर ऑफ रेइनकार्नेशन का यूज करना पड़ता है। लेकिन ऑब्वियसली इसका जो बोझ था वो क्यानिंग की बॉडी में भी काफी पड़ रहा था, जबकि उसे पॉइजन भी दिया गया था जो उसकी बॉडी के इनर ऑर्गन्स में काफी डीपली पहुंच चुका था। इसलिए क्यानिंग ब्लड की एक और वॉमिटिंग करती है और काफी एम्बेरस दिखाई देती है और कहती है कितना पावरफुल जहर है। उसे पता था कि अब उसके पास ज्यादा टाइम नहीं बचा है, अगर उसके पास एंटीडोट नहीं हुआ तो सिचुएशन खराब हो सकती है। जो देखकर वो बाकी के बाकी के स्पिरिट किंग्स की तरफ देखती है और अपने डेथ सिकल को स्लैश करती है। अब यहाँ पे केवल आठ ही किंग बचे थे और डेथ सिकल तुरंत ही ब्लैक स्नेक्स में बदल जाती है और बाकी के लोगों की तरफ दौड़ती है, जो देखकर सभी के इंप्रेशन बदल गए होते हैं और क्यानिंग का चेहरा भी काफी बदला हुआ होता है। ऑब्वियसली सेल्फ डिस्ट्रक्शन से क्यानिंग को भी चोट आई थी और अब बाकी के स्पिरिट किंग्स को लग रहा होता कि अगर वो साथ मिल गए तो क्यानिंग को हराना मुश्किल नहीं होगा। और वन बाई एट ये सीन पहले से ही काफी खतरनाक था और देखते ही देखते एक के बाद एक अटैक टकराने लगते हैं। अभी भी इन सभी की पावर अनबीटेबल होती है, हालांकि चाहे इन्होंने कितने भी अटैक क्यों ना किए हों, इनका एक भी अटैक क्यानिंग को टच भी नहीं कर पाता। दूसरी तरफ क्यानिंग के जो भी अटैक थे उसमें साथ साथ पावर ऑफ रेइनकार्नेशन भी थी, जिसके कारण इम्पैक्ट में आते ही इनकी बॉडी में काफी सारे कट और निशान बने हुए होते हैं, जो देखकर उन्हें काफी पेन हो रहा होता है और वो कहते हैं डैम it, रेनकार्नेशन की पावर इतनी पावरफुल कैसे है। वो काफी डरे हुए होते हैं, उन्हें पता था कि अगर ये चलता रहा तो उनकी बॉडी डिस्ट्रॉय हो जाएगी। तभी क्यानिंग अचानक ही हंसते हुए उन आठ लोगों को मारने के लिए आगे बढ़ती है और ब्लड की वॉमिटिंग करती है। उसकी हालत अब काफी खराब हो गई थी। उसे पता था वो जितनी ज्यादा पावर का यूज करेगी उतना ही कम टाइम उसके पास होगा। दूसरी तरफ आठ है स्पिरिट किंग। ये सीन देखे जाने पर उन्हें उम्मीद होती है कि अगर वो थोड़ा देर और रुकेंगे तो क्यानिंग अपने आप ही मर जाएगी। दूसरी तरफ क्यानिंग के चेहरे पर पसीने की बूंदें होती हैं और वो कम से कम बेहोश होने से पहले इन आठ स्पिरिट किंग्स को मारना चाहती थी। उसकी बॉडी कांप रही होती है और आंखों के सामने अंधेरा छा रहा होता है, जो देखकर आठ स्पिरिट किंग ईगोफुल तरीके से हंसने लगते हैं, जो देखकर क्यानिंग तुरंत ही कहती नहीं नहीं मैं अभी बेहोश नहीं हो सकती। उसे पता था वो पावरलेस फील कर रही थी, लेकिन इस टाइम पे अचानक ही एक स्ट्रॉन्ग हैंड क्यानिंग के हाथों के पास आता है, जो उसे संभालता है और उससे कहता है क्या तुम ठीक हो? तुम तुम हैवीली इंजर्ड हो और डेथ के क्लोज हो, कैसे? वो तुरंत ही इस आवाज को सुनकर अपने बगल में देखती है, जिसने एक काला कपड़ा पहना हुआ होता है और काले कपड़े के नीचे ऑब्वियसली तुम एक सुंदर से चेहरे को देख सकते थे। तभी एक हवा का झोंका आता है और वो चेहरा ऊपर की तरफ कपड़ा हटता है और चेहरा दिखाई देता है। चेहरे के लेफ्ट और राइट दो अलग अलग फेस होते हैं, एक तरफ सुंदर दूसरी तरफ काला, एक आंख काली एक आंख लाल और उसके माथे पर छोटे छोटे सींग होते हैं। वो आधा गॉड और आधा डेमन लग रहा होता है, जो देखकर क्यानिंग तुरंत ही कहती है फादर फादर मुझे माफ करें, मैं अंडरवर्ल्ड को प्रोटेक्ट नहीं कर पाई। तभी वो पर्सन क्यानिंग के चेहरे को हल्का हल्का सहलाता है और अपनी फिंगर को उसके सिर पे रखता है, जो उसकी बॉडी के पॉइजन को धीरे धीरे अब्जॉर्ब कर रहा होता है और इस पॉइजन के उसकी बॉडी के अंदर जाते ही अचानक ही उसकी माथे से भी नसें निकल आती हैं। वो समझ गया होता है ये पॉइजन काफी खतरनाक है। दूसरी तरफ क्यानिंग पूरी तरीके से कोमा में चली गई होती है। ये आया अपना ठरकी जियो यान अपनी पिछली लाइफ में। तभी वो पर्सन तुरंत ही थ्री हेडेड डॉग की तरफ देखता और कहता है यहाँ आओ। जो सुनकर थ्री हेडेड डॉग बिल्कुल भीगी बिल्ली बनकर उस बंदे के सामने झुक जाता है और वो पर्सन तुरंत ही क्यानिंग की बॉडी को उस कुत्ते की पीठ पर रखता है और कहता है इसे प्रोटेक्ट करो। सिक्स्थ प्रिजन को छोड़कर भाग जाता है और नीचे की तरफ चला जाता है। वो बंदा भी तुरंत ही कहता है तुरंत ही इसे फेंगडू लेकर जाओ, इसे वहां डिस्ट्रॉय नहीं किया जा सकता। और ऐसा कहते हुए अपने हाथ को हिलाता है और अपने पीठ से ब्लैक एशियंट रूलर को निकालता है। उसके आधे अजीब से इंप्रेशन होते हैं और तुरंत ही उस बंदे को देखकर आठों स्पिरिचुअल किंग कांपते हुए कहते हैं you highness, you highness, ये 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 कैसे क्या, कैसे पॉसिबल है? उन्हें ऐसा लग रहा होता है जैसे उन्होंने यमराज को देख लिया हो। इन्होंने अभी तक फाइट तक नहीं की थी उसके साथ और पहले ही कंफर्म हो गया था कि यह खत्म। वो जानते थे कि इनके साथ नहीं जीता जा सकता। तभी वो बंदा कहता है ओह अनएक्सपेक्टेडली मैं अभी तक मरा नहीं हूँ। दूसरी तरफ आधे मास्टर की तरफ देखते हुए स्पिरिट किंग तुरंत ही कहते हैं मास्टर, जो देखकर वो मास्टर वाला आधा फेस तुरंत ही कहता है अबे चूतियों तुम्हें अंडरवर्ल्ड में अटैक करने के लिए किसने कहा था। और ऐसा कहते हुए वो आधा बंदा उदास लग रहा होता है। जब आठों स्पिरिचुअल किंग इस जानी पहचानी आवाज को सुनते हैं तो डर से सिर झुकाते हैं, जो देखकर वो बंदा तुरंत ही कहता है अब तुम वास्तव में मेरे सवाल का जवाब भी नहीं दे रहे। जो सुनकर तो वो ये आठ के आठ स्पिरिचुअल किंग इतने डर जाते हैं कि घुटने के बल जमीन पे बैठ जाते हैं। वो तुरंत ही कहते हैं मास्टर शांत हो जाए, हमारे पास कोई भी ऑप्शन नहीं था। जो देखकर वो हाफ डेमन तुरंत ही कहता है जब मैं यहाँ नहीं था तो तुम्हें ऐसा करने के लिए किसने मजबूर किया। तभी बुयू नाम का बंदा तुरंत ही कहता है वो बहुत स्ट्रांग है, बहुत अजीब ही प्रेजेंस रखते हैं, वो एक ब्लू स्पिरिट स्टार जैसी बॉडी रखते हैं, उनकी कोई बॉडी नहीं, कोई से नहीं, हमने उनके जैसा पहले कभी किसी को नहीं देखा। उन्होंने कहा जब तक हम अंडरवर्ल्ड को डिस्ट्रॉय नहीं करते वो हमारे हेवन मैंशन को डिस्ट्रॉय कर देंगे। जो सुनकर वो डेमन तुरंत ही कहता है मुझे उनके बारे में पता है, तुम्हें जल्द से जल्द अंडरवर्ल्ड से बाहर जाना चाहिए और दोबारा अंडरवर्ल्ड में एंटर होने की कभी भी कोशिश मत करना। और इसके बाद वो अपनी एक ही उंगली से अंडरवर्ल्ड को फोर्सफुली एक क्रैक के साथ ओपन करता है और इसके बाद वो तुरंत ही कहता है तुम्हारे पास दस सांसों का टाइम है, अगर तुम अंडरवर्ल्ड से निकल गए तो ठीक, अगर नहीं निकले तो तुम्हें हमेशा यहीं रहना होगा। जो सुनकर स्पिरिट किंग्स चौंक जाते हैं और झिझकते हुए तुरंत उस दरार की तरफ भागते हैं। तभी सुंदर चेहरा तुरंत ही कहता है डेमन गॉड देख ले क्या चीज है तू ले आया है थ्री थाउजेंड बर्ड के अंदर। जो देखकर डेमन गॉड तुरंत ही कहता है होली गॉड क्या ये अकेले मेरे रीजन के कारण था? थ्री थाउजेंड बर्ड पहले से इन लोगों से परेशान है और हमारे से पहले भी तो ऐसा था और हमें पहले भी पता था कि एक ऐसा दिन आना ही है, शायद ये थोड़ा दिन बाद होता, लेकिन शायद कुछ ऐसा है जिसे हम डिसाइड नहीं कर सकते थे। एक ही पर्सन के अंदर से एक ही टाइम पे दो आवाजें आ रही होती हैं, मानो एक ही बॉडी के अंदर दो आत्माएं हो। तभी वो दोनों कहते हैं हालांकि थ्री थाउजेंड बर्ड इससे निपटने में कैपेबल नहीं, लेकिन हम दोनों की पावर और अंडरवर्ल्ड की पावर का यूज करते हुए बनाए गए उस क्रॉस रियलम ब्लैक होल को भरने में कोशिश कर सकते हैं। जो सुनकर वो दोनों कहते हैं इसमें सक्सेसफुल रेट पता है ना फिफ्टी परसेंट से भी कम है। जो सुनकर डेमन कहता है और अगर हम मरे तो सब कुछ गड़बड़ हो जाएगा। जो सुनकर वो अंदर तुरंत ही कहता है तुम और मैं पहले ही डिस्ट्रॉय हो चुके हैं, इस तरीके के एक ही बॉडी में घुसकर जीना वास्तव में बहुत बेकार है, मैं ना जी रहा तेरे साथ। और वैसे भी थ्री थाउजेंड बर्ड को बचाने का केवल यही इकलौता रास्ता है, वैसे भी अनगिनत सालों तक लड़ते लड़ते मैं अब थक चुका हूँ। और ऐसे कहते हुए ये दोनों ही लोग काफी उदास दिख रहे होते हैं और मैं भी उदास दिख रहा हूँ। और एपिसोड अब यही एंड करूंगा, आगे के एपिसोड में हम देखेंगे कि क्या होने वाला है। तो लाइक से सब्सक्राइब कर देना। बाय बाय थ्री फैमिली, ये लो तुम्हारा यही बोनस वीडियो एक और रख लो। टाटा।